Hey guys, Rungurji here और आज मैं Flipkart और Amazon के जो डील्स आ रहे हैं उनके बार में बात करूँगा तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ the best deals on Amazon and Flipkart for smartphones पर शुरू करने से पहले अगर आप यहाँ पर नए आए हो तो subscribe button और bell icon जरूर दबाईए शुरू करते हैं So guys, sale आ रहा है काफी offers यहाँ वहाँ दिखाये जा रहे है constant emails आ रहे है constant notifications आ रहे है कि sale आ रहा है very good कल से actually Flipkart पे जो Plus members है प्रीबुकिंग करना शुरू कर ज़ते है तो काफी interesting चीज़ है बट इसमें आपको कौन से smartphones खरीदने चाहिए काफी लोगों ने मेरे काफी वीडियो उस पे comment करके मुझसे पूछा है कि कौन सा phone better है So आज मैं आपको कुछ deals बताऊंगा जो आपको Amazon और Flipkart से देखने चाहिए, consider करने चाहिए इन सब deals की link आपको नीचे description में मिल जाएगी आपको बस ही करने, इनको card पे add कर दीजे जैसे ही sales शुरू होगा खरीद लीजे You will not face out of stock problem आपको out of stock वाली problem नहीं face करने को मिलेगी So जो पहली deal है, जो मेरे हिसाब से काफी crazy है, Apple fanboys fangirls के लिए तो वो होती है iPhone 11 तो जिनको पता नहीं है iPhone 12 launch होने वाला है और iPhone 11 इंडिया में बनना शुरू हो चुका है ठीक है और iPhone XR पहले से ही बन रहा था इंडिया में तो अब हुआ यह है कि iPhone 11 की price काफी crazy drop होने वाली है तो जिनको पता नहीं Flipkart पे iPhone 11 49.99.99 का मिलने वाला है मतलब पचास हजार का पचास हजार में आपको iPhone 11 मिलेगा जो काफी crazy deal है काफी बढ़िया deal है और जिस तरह से हमने पहले दिखा है यही deal आपको Amazon पे भी मिलेगी ना डिफरेंस यह होता है कि एक तरह से Flipkart पे वो डील अलग तरह से मिलती है और Amazon पे अलग तरह से बट जो प्राइस होती है वो सेम रहती है तो अगर फ्लिपकार आपके यहां पे डिलेवर नहीं कर रहा है यह आपको फ्लिपकार उतना ट्रस्टवर्दी नहीं लगता है तो आप सेम डील जाके Amazon पे भी ले सकते है क्योंकि प्राइस सेम होगी यह तो हो गया iPhone 11 Apple Fanboys के लिए काफी crazy डीले जाके देखो बखुत बढ़िया मजा आएगा ठीक है काफी अच्छा फोन है ने यूज कर रखा है और गूड एक्सपिरिंस और फिफ्टी थाउज़ में वैल्यू फॉर मनी हो जाता है अगर आप आपल की तरफ देखोगी ठीक है बट यहीं नहीं आप में Android पर आते हैं Android में 1 प्लेस एट आप सुच्छेंगे 1 प्लेस एटी लॉंच होने वाला है मुझे पता है 1 प्लेस एटी लॉंच होने वाला है तो मैं 1 प्लेस एट क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपको 1 प्लेस की स्ट्राटीजी पता होगी वह जब भी नया फोन लॉंच करते हैं उस फोन लॉंच के टाइम पर पुराने फोन की वाल्यू कम हो जाती क्यों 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 ने स्टॉक निकालना होता है काफी बार अभी तो उन्होंने एक नया सिस्टम चालू किया काफी पहले की फोन भी आज भी मिल रहे है सो वह खतम नहीं करते हैं प्रोडक्शन बट प्राइजेस रिड्यूस कर देते हैं तो आपको लेने को बोल रहा हूं क्योंकि 1 plus 8 में स्नाप्राइगेट क्रैवाइट प्लॉस одно ग। आगा उसमें आट में क्रैंगिंग अपको पस का देंक क्लोग यह वह दो क्यों रिए वर्लड में अगर आप यतोड आडर मिसेज गर्यान कर रहा है आपको पांच परसेंट का ही डिफरेंस पता नहीं चलेगा वो क्योंकि काफी optimization करने के बाद RAM भी add करो storage भी fast add करो यह सब करने के बाद अगर एक perfect lab environment हुई तो आपको एक फरक पता चल सकता है between 865 or 865 plus but as a normal user as a day-to-day user या as a gamer mobile gamer आपको कुछ difference नहीं पता सलेगा दोनों chipset और जो one plus eight है वो एक काफी value for money offering है उसकी current price पर भी जब आप उसको one plus eight pro से compare करते हैं वो आपको best of everything देता है but it does not cost as much तो मेरे हिसाब से one plus eight काफी बढ़िया deal होगी क्योंकि वह आपको सब कुछ देता है उसमें हाँ उसमें हर चीज टॉप नौच नहीं है बट उसमें हर चीज बॉटम भी नहीं है काफी perfect kind of phone है जो आपको आपके value for money देता है और अगर आप one plus ले रहे हैं तो value for money यह आपका यूजवली माइंडसेट होना चाहिए क्योंकि उनके जो जैसे one plus eight एक offering है काफी बढ़िया quality का उस पर android 11 वाला वर्जन औरेडी आने वाला है मतलब अनौश के हम android 11 रिलीजी करने वाला है उस पर 80 में तो साथ में आएगा बट जब 80 रिलीज होगा अगर आपने उनकी प्राइस दीखिए तो 80 काफी ज्यादा हाइप के साथ रिलीज होगा है कि उसकी कौश बढ़ी हुई होगी जो आपके लिए तो वह आपको जरूर देखना चाहिए अब जो गेमिंग वालें जिनको सिर्फ गेमिंग से फरक पड़ता है बाकी किसी चीज से फरक नहीं पड़ता तो आइकू आपको 29,990 रूपीज में मिलेगा फ्लिपकार्ट पे अबिसली इन साब डील्स की लिंक डाउ होना जा रहा है डे-to-day में because of the OS updates और जो operating system में वह उतना अच्छा नहीं है जो यू आपरेटिंग सिस्टम तो Android है बड़ जो यू आपको वह सब से अगर फरक नहीं परता आपको सिर्फ गेमिंग करनी है तो आइकू 3 29,990 में एक बहुत ही पढ़िया डील है जाके जरूर लीजे वन प्लस नॉर्ट का 25,000 वाला वेरियंट लॉंच हो रहा है जिन्होंने भी उसके लिए वेट करना इतने टाइम तक सोचा कि सही है आप जाके ले सकते हो बट वह काफी चल्दी आउट उस्टॉक हो जाएगा तो आपको उसको चाह के नॉड को add to card कर दीजे वहां जाके आप options change कर दीजे इन एनी केस नॉड पे और डिसकाउट मिलेगा तो यह ज़रूर याद रखना अगर आप देखनी वाले हो तो मैं बोलूंगा जो 28 वाला वेरियंट है वो बहुत बढ़ी है कि उसमें storage बिल्कुल सही मिलती है 128 gp जो एक necessary storage है आजके टाइम में आपक है choice पे नए release होने वाले phone है V20 V17 इस सारे phones जो है new release इन पे भी discount होगा ठीक है तो आपको मैं links नीच से down below दे दूँगा इन phones के बार में ज्यादा information नहीं है ना feedback है तो यह अगर आप को वह brand और उस brand के phones पे विश्वास है तो जरूर जाके purchase कीजिए बट जो नए नए launches है they are not something to buy in a sale वह आप normally भी खरीद सकते हैं अब कौन सी चीज़े extremely cool price में मिलने वाली है LG G8 काफी price drop होने वाली इसकी flip card पे तो आप जरूर जाकि देखिए काफी अच्छा फोन है LG का OS बहुत बढ़िया होता है और उनके features जो होते हैं वह बहुत अच्छे होते हैं और यह phone 19,000 के आस-पास मिलने वाला है तो बहुत ही amazing deal है Redmi K20 Pro मैं अभी भी बोलता हूं जिनको भी budget tight है और उनको एक flagship phone चाहिए Redmi K20 Pro बहुत ही अच्छा phone है क्योंकि उसकी जो screen है वो full है there is no interruption no notch nothing pop-up camera है बहुत ही beautiful screen है MIUI 12 अल्रेडी आचुका है और Redmi K20 Pro की development community बहुत amazing है उनके लिए बहुत सारी custom roams है और आपको यह Amazon पे 23,000 का मिल जाएगा 23,000 nod से भी कम price है और बहुत ही अच्छा performance है तो आपको वो जरूर याद रखिए काफी बढ़ी iPhone है बहुत अच्छे discount है इस पर ठीक है तो यह थी deals जो मेरे हिसाब से highlight होनी चाहिए but मैं यह constantly update करता रहूंगा और आपको अगर वो अपडेट शाहिए तो आप दो तरीके से वो updates ले सकते हैं तो हमें telegram पर जॉइन कर सकते हैं नीचे लिंक दी हुई है और मैं अपनी website बना रहा हूं जो website में अभी तक मैंने जितने भी मुझे cool deals अभी तक मिली है वो already upload कर दी है मेरे website पे तो आप बहा जाकिए वो deals check out कर सकते हैं मैं update करता रहूंगा आपको काफी बढ़िया डील मेरे हिसाब से recommended मिलेंगी अगर पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए थैंक यूगाइज कर दो कर दो